Guys this is Swadesh Singh and now you watching Crypto Beginner. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे अगर जो यहाँ पे आपने आ, कोई दूसरा नेटवर्क गलत चूज़ करके आपने कोई टोकन सेंड कर दिया है या फिर आपने किसी दूसरे नेटवर्क यानी ईथर के टोकन address पे बिटकॉइन सेंड कर दिया या फिर आपने यहाँ पे बीएनबी के address पे यहाँ पे ईथर सेंड कर दिया, तो यहाँ पे उस केस में यहाँ पे आप अपना फंड कैसे रिकवर कर सकते हैं। और ये गाइस यहाँ पे जेन्युइन तरीका है, पर यहाँ पे कंडीशन क्या होने वाली है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सपोज कीजिए गाइस यहाँ पे आपने जो यहाँ पे ट्रांजैक्शन किया है वो किया है एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज में, तो यहाँ पे गाइस उस केस में मैं बता दूँ गाइस उस केस में तो यहाँ पे गाइस मुश्किल है आपको यहाँ पे इस एक्सचेंज से ही यहाँ पे आपको कांटेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे दूसरा केस है, अगर जो यहाँ पे आपने किसी सेंट्रलाइज एक्सचेंज सपोज कीजिए यहाँ पे बाइनेंस या फिर आपने यहाँ पे जेबपे या फिर यहाँ पे आपने गाइस यहाँ पे KuCoin से किसी Decentralized wallet, वॉलेट्स मतलब यहाँ पे Trust Wallet, MetaMask wallet, SafePal wallets, इसमें यहाँ पे फंड ट्रांसफर किया है, तो उस कंडीशन में आप यहाँ पे फंड रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस बने रहिए वीडियो में, मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप तरीका बताऊंगा तो यहाँ पे आपको फंड कैसे रिकवर करना है। तो यहाँ पे गाइस सपोज कीजिए मेरे पास यहाँ पे बहुत सारा वॉलेट्स है, तो यहाँ पे मेरे पास एक कई सारे वॉलेट्स हैं, तो यहाँ पे
तो यहाँ पे गाइज़ मेरे पास एक Trust Wallet है और यहाँ पे मैंने गलत फंड डिपॉजिट कर दिया। मैं Trust Wallet ओपन करूँ और यहाँ पे ओपन करने के बाद जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैंने ईथर के address पे यहाँ पे मैंने बैट टोकन यहाँ पे डिपॉजिट कर दिया है। मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे जो ईथर का address है वो यहाँ पे कुछ इस तरीके से है यहाँ पे, और मैं यहाँ पे इसमें डिपॉजिट कर दिया हूँ बैट टोकन, वो भी यहाँ पे मैं Binance Smart Chain नेटवर्क यहाँ पे डाल के मैंने इसमें डिपॉजिट कर दिया है। मैं आपको यहाँ पे प्रूफ दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो मैंने आपको address दिखाया था वो यहाँ पे देख सकते हैं Ethereum का address दिखाया था, एक बार चेक कर लीजिए वो यहाँ पे मैच करता है कि नहीं। और यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे बैट टोकन भेजा है वो यहाँ पे Binance Smart Chain नेटवर्क यहाँ पे सेलेक्ट करके भेजा है, और जो address था वो यहाँ पे Ethereum का था और Ethereum चेन का ही था। तो यहाँ पे चलिए हम अपने ऐसे 0.39 बैट टोकन को यहाँ पे कैसे रिकवर करते हैं मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ।
उसके लिए आपको यहाँ पे पीसी में आना है और यहाँ पे आपको कॉइन बेस वॉलेट एक्सटेंशन, आपको यहाँ पे नीचे लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको वॉलेट एक्सटेंशन इसको यहाँ पे क्रोम में ऐड करना है। ऐड टू क्रोम के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका एक्सटेंशन ये डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। ये ऑलमोस्ट यहाँ पे एट पॉइंट नाइन एम बी का है, तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए इसको यहाँ पे डाउनलोड होने देते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। और यहाँ पे आपको I already have a wallet पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंटर रिकवरी फेस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने Trust Wallet में जाना है और यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे जाके यहाँ पे वॉलेट्स के आइकन पे क्लिक करना है। तो वहाँ पे आपको रिकवरी फेस के यहाँ पे बारह वर्ड्स दिख जाएंगे, उनको यहाँ पे आपको कॉपी यहाँ पे लिखना है, पूरा पेस्ट करना है और यहाँ पे इंपोर्ट वॉलेट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही यहाँ पे इंपोर्ट वॉलेट पे क्लिक करते हैं तो आपको थोड़ा वेट करना है। फिर आपको यहाँ एक पासवर्ड सेटअप करने को बोलेगा, एक पासवर्ड यहाँ पे सेटअप करना है आपको। कोई भी मनचाहा पासवर्ड आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं गाइस। और यहाँ पे I agree to the terms and policy submit के बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको फिर इस आइकन पे आना है एक्सटेंशन वाले, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे पिन के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये कॉइन बेस वॉलेट पे क्लिक करना है और इसको ओपन करना है। तो इसको ओपन करते ही आपका यहाँ पे देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे आपका कुछ देर में यहाँ पे टोकन दिख जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे बाइनेंस पे यहाँ पे बाइट टोकन यहाँ पे दिख चुका है। और अब आप इसे यहाँ पे सेंड भी कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप इसे यहाँ पे विड्रॉल कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सेंड के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कितना ये सेंड करना चाहते हैं तो आप इसे फिर से यहाँ पे विड्रॉल कर सकते हैं और अपने यहाँ पे एक्सचेंज में ले सकते हैं। पर यहाँ पे आपको दोबारा गलती नहीं करनी है, आपको यहाँ पे नेटवर्क सेम रखना है। तो यहाँ पे हमने Binance Smart Chain पे भेजा था, ये इसने ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट करके ये टोकन ऐड कर दिया है। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एड्रेस डाल के यहाँ पे आपको विड्रॉल करना है। तो गाइज़ उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय।